हेलो दोस्तों, नमस्कार। educationgarh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस video में 29 October 2020 chhattisgarh daily current affairs संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप इस video को पूरा ध्यान से देखिए। आज का PDF आप हमारे telegram channel से जुड़कर download कर सकते हैं। telegram channel का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहाँ से आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए करंट अफेयर सेशन की ओर हमारा पहला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ का हमारा पहला क्वेश्चन है, सरगुजा संभाग की पहली महिला पर्वतारोही और किस जिले की पहली पर्वतारोही सुश्री सुमन ताम्रकार को एसपी ने स्मृति चिन्ह एवं साल भेंट कर सम्मानित किया है?
करंट अफेयर सेशन
इसका सही आंसर है ऑप्शन फोर जशपुर जिला। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। कलेक्टर श्री महादेव कावरे और पुलिस अधीक्षक श्री बालाजी राव ने आज कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में सादे समारोह में सरगुजा संभाग की पहली महिला पर्वतारोही और जशपुर जिले की पहली पर्वतारोही सुश्री सुमन ताम्रकार को स्मृति चिन्ह एवं साल भेंट कर सम्मानित किया गया। सुमन ताम्रकार ने हिमाचल प्रदेश में स्थित सोलांग वैली में स्थित माउंट फ्रेंडशिप पीक पर पाँच हज़ार दो सौ नवासी मीटर की ऊंचाई तथा सत्रह हज़ार तीन सौ तिरपन फीट पर सुमन ने 21 अक्टूबर 2020 को सुबह ग्यारह बज के आठ मिनट पर तिरंगा लहराया। छत्तीसगढ़ के माउंटेन मैन सुश्री राहुल गुप्ता से उन्होंने दो माह की प्रशिक्षण प्राप्त किया। राहुल गुप्ता के नेतृत्व में 9 अक्टूबर को छत्तीसगढ़ से पर्वतारोही का 20 सदस्यीय दल माउंटेन ट्रैकिंग के लिए हिमाचल प्रदेश रवाना हुए थे। यहाँ पर दोस्तों ये क्वेश्चन हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। दोस्तों छत्तीसगढ़ में राहुल गुप्ता को माउंटेन मैन के नाम से जाना जाता है और दोस्तों माउंटेन मैन राहुल गुप्ता छत्तीसगढ़ के एकमात्र ऐसे पर्वतारोही थे जिन्होंने विश्व के सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट का दोस्तों इसने चढ़ाई किया था। माउंट एवरेस्ट का चढ़ाई इसने किया था। इस फैक्ट को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों करंट अफेयर सेशन का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले में बालाछापर में नवनिर्मित सरना एथनिक रिसॉर्ट का शुभारंभ 1 नवंबर को किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड जशपुर जिला। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। जशपुर जिले के बालाछापर में नवनिर्मित सरना एथनिक रिसॉर्ट का शुभारंभ 1 नवंबर को किया जाएगा। इस रिसॉर्ट का निर्माण पर्यटन विभाग द्वारा कराया गया है। दोस्तों इसके क्वेश्चन एक बन सकता है कि इसका जो, जो सरना एथनिक रिसॉर्ट जशपुर जिले में निर्माण किया जा रहा है इसको किस विभाग द्वारा बनाया गया है? तो, तो इसको कौन से विभाग द्वारा बनाया गया है? तो इसे छत्तीसगढ़ पर्यटन विभाग द्वारा बनाया गया है। रिसॉर्ट शुरू हो जाने के पर्यटक की सुविधा मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों रिसॉर्ट शुरू होगा तो जो पर्यटन है, पर्यटक है इनको सुविधा मिलेगी। खाद्य एवं जशपुर जिले के प्रभारी मंत्री श्री अमरजीत भगत ने जिले के रिसॉर्ट बनाने पर जिले के निवासियों को शुभकामनाएं दी और बधाई भी दी। उल्लेखनीय है कि बाला छापर में एक दशमलव छः पाँच हेक्टेयर में तेरह करोड़ दस लाख रुपए की लागत से निर्मित सरना एथनिक रिसॉर्ट का आगामी एक नवंबर, अर्थात दोस्तों एक नवंबर को क्या है, तो एक नवंबर को छत्तीसगढ़ स्थापना दिवस के अवसर पर शुभारंभ किया जा रहा है। इस रिसॉर्ट इस रिसॉर्ट में छः कॉटेज, दस क्राफ्ट हट तथा एक कैफेटेरिया तथा एक एम्फीथिएटर तथा तीन टेंट प्लेटफार्म सहित अन्य सुविधाएं की व्यवस्था पर्यटकों के लिए किया गया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए जो अमरजीत भगत है ये वर्तमान में छत्तीसगढ़ के खाद्य मंत्री है। इस फैक्ट को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों अब यह क्वेश्चन छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले से संबंधित है। तो देखिए दोस्तों यह है छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ है जशपुर, तो ये छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए दोस्तों ये है जशपुर जिला। जशपुर जिला का दोस्तों यहाँ पर पूरा विस्तृत व्यू दिया गया है। देखिए दोस्तों ये पूरा, अब यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों कि जशपुर जिले का गठन कब हुआ। तो दोस्तों जशपुर जिले का गठन उन्नीस सौ अंठानवे में जशपुर जिले का गठन हुआ था। और यहाँ से देखिए दोस्तों इसका जो जिला मुख्यालय कहाँ है, तो इसका जिला मुख्यालय जशपुर नगर है। दोस्तों जशपुर नगर यह प्रदेश में धूम्रपान मुक्त होने वाला प्रदेश का प्रथम शहर है। दोस्तों जशपुर जिले में है तपकरा। दोस्तों जशपुर जिले में एक तपकरा नामक स्थान है जिन्हें छत्तीसगढ़ के नांगलोक के नाम से जाना जाता है। जशपुर जिले में प्रमुख बक्साइट भंडारण क्षेत्र जैसे पंडरापाठ, खुड़िया पहाड़, दातुन पानी आदि क्षेत्र है। यहाँ दोस्तों प्रमुख जनजाति जैसे मुंडा, उरांव, पहाड़ी कोरवा आदि जनजाति निवास करती है। दोस्तों जो पहाड़ी कोरिया का जो पहाड़ी कोरवा विकास अभिकरण, दोस्तों जो पहाड़ी कोरवा विशेष पिछड़ी जनजाति है, इसका विकास अभिकरण का मुख्यालय कहाँ बनाया गया है, तो इसका विकास अभिकरण का मुख्यालय जशपुर में बनाया गया है। जशपुर जिले में दोस्तों यहाँ पर अगडी हवाई पट्टी है। अगडी हवाई पट्टी कौन से जिले में है, तो ये जशपुर जिले में है।
वर्तमान
वर्तमान में दोस्तों छत्तीसगढ़ में कुल कितने हवाई पट्टियाँ हैं, तो वर्तमान में छत्तीसगढ़ में टोटल नौ हवाई पट्टियाँ हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए एक वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसका नाम है बादल खोल वन्य जीव अभ्यारण्य। दोस्तों जो बादल खोल वन्य जीव अभ्यारण्य है इसकी स्थापना कब हुआ था, तो इसकी स्थापना 1975 को हुआ था और यह प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है और इसका जो क्षेत्रफल है 105 वर्ग किलोमीटर है। जशपुर जिले में दोस्तों 2020 में हाल ही में एक नई जलप्रपात की खोज हुई थी जिसका नाम है मकरभंजा जलप्रपात और मकरभंजा जलप्रपात यह छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इसकी दोस्तों जो ऊंचाई है ये 450 फीट से भी अधिक बताई जा रही है। और दोस्तों ये किस नदी पर है, तो ये महान नदी पर स्थित है। जशपुर जिले में और कुछ जलप्रपात है जैसे रानीदाह जलप्रपात, दमेरा जलप्रपात, खुड़िया जलप्रपात, राजपुरी जलप्रपात आदि है। यहाँ से देखिए दोस्तों ये कुनकुरी है। यह कुनकुरी में दोस्तों एशिया का दूसरा सबसे बड़ा कैथोलिक चर्च का दोस्तों स्थापना यहीं पर किया गया है।
जशपुर में दोस्तों एक स्थान है जिसका नाम है सन्ना। दोस्तों जो जशपुर में स्थित सन्ना है इसे छत्तीसगढ़ का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। दोस्तों छत्तीसगढ़ का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो जशपुर जिला में स्थित एक सन्ना नामक स्थान है, इन्हें छत्तीसगढ़ के स्विट्जरलैंड कहा जाता है। तो जशपुर जिले में दोस्तों एक स्थान है जिसे लुड़ेग। तो हाँ दोस्तों जो लुड़ेग है इसने छत्तीसगढ़ में टमाटर की राजधानी के नाम से इन्हें जाना जाता है। आप इतने फैक्ट को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए।
करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने किस जिले के लाल बाग में झीरम शहीद स्मारक का भूमि पूजन किया? इसका सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट अब बस्तर जिला। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल आज बस्तर जिला मुख्यालय जगदलपुर के लाल बाग में झीरम शहीद स्मारक का भूमि पूजन किया। उन्होंने इस दौरान बस्तर संभाग में संभागवासियों को 541 करोड़ रुपए से अधिक के विकास कार्यों की सौगात दी। इस अवसर पर स्कूल शिक्षा मंत्री तथा बस्तर जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम तथा आबकारी मंत्री कवासी लखमा, बस्तर सांसद दीपा गवैज तथा संसदीय सचिव श्री रेखचंद जैन तथा हस्तशिल्प विकास बोर्ड के अध्यक्ष श्री चंदन कश्यप तथा जशपुर नगर निगम के महापौर श्रीमती सफीरा साहू सहित अन्य जनप्रतिनिधि उपस्थित थे। जगदलपुर शहर के विकास के लिए बस्तर जिला प्रशासन द्वारा गढ़बो नवा जगदलपुर के संकल्प के साथ तैयार कार्य योजना का भी अवलोकन किया। साथ ही दोस्तों अब यह क्वेश्चन में लाल जगदलपुर के लाल बाग में झीरम शहीद स्मारक का दोस्तों यहाँ पर मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने भूमि पूजन किया। तो आप देखिए दोस्तों ये है छत्तीसगढ़ के मैप और छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए दोस्तों ये है बस्तर जिला। बस्तर जिला ये दोस्तों जो रेड डार्क कलर है यही है बस्तर जिला और बस्तर जिला का दोस्तों यहाँ पर पूरा व्यू दिखाया गया है। बस्तर जिले का गठन कब हुआ था? तो बस्तर जिले का गठन सन 1948 में बस्तर जिले का गठन हुआ था। और दोस्तों बस्तर जिले का जिला मुख्यालय कहाँ है? तो ये जगदलपुर है। बस्तर जिले से सबसे पहले दोस्तों यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि ये किस नदी के किनारे बसा है। तो दोस्तों ये इंद्रावती नदी के किनारे बसा है और इंद्रावती नदी को बस्तर का जीवन रेखा नदी कहा जाता है। इंद्रावती का नदी का उद्गम कब हुआ है? तो कहाँ से हुआ है? इंद्रावती नदी का उद्गम रामपुर थयामूल मंगेर पहाड़ी से हुआ है। इंद्रावती नदी पर देखिए दोस्तों यहाँ पर चित्रकूट जलप्रपात है। यह चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। साथ ही दोस्तों ये छत्तीसगढ़ ही नहीं भारत का सबसे चौड़ा और सर्वाधिक जल राशि वाला जलप्रपात है जिसका नाम है चित्रकूट जलप्रपात और इसे भारत के नियाग्रा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों एक और जलप्रपात है जैसे तीरथगढ़ जलप्रपात। तीरथगढ़ जलप्रपात कौन से नदी पर है? तीरथगढ़ जलप्रपात मुनगा बहार नदी पर है और ये दोस्तों बस्तर जिले में है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कांगेर जलप्रपात, कांगेर जलप्रपात किस नदी पर है? तो ये कांगेर नदी पर है और दोस्तों ये कांगेर घाटी में स्थित है। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट है, जैसे देखिए यहाँ पर एक राष्ट्रीय दोस्तों यहाँ पर उद्यान है।
ये दोस्तों नेशनल पार्क है। तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुआ था? तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना सन उन्नीस सौ बयासी में हुआ था और यह प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। यहाँ पर पहाड़ी मैना का संरक्षण किया जा रहा है। यहाँ दोस्तों ये कुटुमसर की गुफा है जहाँ पर अंधी मछली पाई जाती है। यहाँ पर दोस्तों भैंसा नामक स्थान है जहाँ पर मगरमच्छों का प्राकृतिक शरण स्थल है और यहाँ पर प्रदेश का एकमात्र तितली उद्यान भी स्थापित है। बस्तर जिले में कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट है, जैसे दोस्तों बस्तर जिले में गोचा पर्व कब मनाया जाता है? तो दोस्तों बस्तर जिले में गोचा पर्व आषाढ़ माह में आयोजित किया जाता है और यहीं से क्वेश्चन बन जाता है कि गोचा पर्व का प्रारंभ किसने किया था? तो दोस्तों गोचा पर्व का प्रारंभ काकतीय राजा पुरुषोत्तम देव द्वारा प्रारंभ किया गया था। बस्तर में दोस्तों विश्व का सबसे सर्वाधिक दिनों तक चलने वाला दशहरा होता है। दोस्तों बस्तर का दशहरा कितने दिनों तक चलता है? तो बस्तर का दशहरा विश्व में सर्वाधिक पचहत्तर दिनों तक चलता है। साथ ही कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट है, उनको भी आप यहाँ से याद रखिए। जैसे दोस्तों इस क्षेत्र में है बस्तर में हस्तशिल्प कॉम्प्लेक्स की स्थापना की जा रही है। दोस्तों जो बस्तर है यहाँ पर हस्तशिल्प कॉम्प्लेक्स की स्थापना की जा रही है और बस्तर में उन्नीस सौ बहत्तर में नृजातीय म्यूजियम जगदलपुर की भी स्थापना किया गया था। यहाँ से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि दोस्तों जो जिला पुरातत्वीय संग्रहालय जगदलपुर है इसकी स्थापना कब हुआ था? तो जिला पुरातात्विक संग्रहालय जगदलपुर की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ।
बस्तर जिला का।
जिला मुख्यालय देखिए दोस्तों यहाँ पर जगदलपुर है, इसे छत्तीसगढ़ में चौराहों का शहर कहा जाता है और यही से क्वेश्चन बन जाता है कि जगदलपुर को चौराहों का शहर किसने बसाया था? तो जगदलपुर को चौराहों का शहर काकतीय वंशी शासक रुद्र प्रताप देव द्वारा जगदलपुर को चौराहों का शहर बसाया गया था। आप इतने फैक्ट को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद। करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल स्रोतों के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए किस जिलों को सन 2019 का नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड उपरोक्त दोनों, अर्थात दोस्तों बिलासपुर और सूरजपुर दोनों जिलों को 2019 का नेशनल वाटर अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में छत्तीसगढ़ राज्य को एक और बड़ी उपलब्धि हासिल हुई। मुख्यमंत्री के नरवा कार्यक्रम को केंद्र सरकार पुरस्कृत करेगी। नरवा कार्यक्रम के तहत पिछले दो साल में नदी नालों के पुनरुद्धार के लिए किए गए कार्यों के लिए प्रदेश के बिलासपुर जिले और बिलासपुर जिले और जल संरक्षण के कार्यों के लिए सूरजपुर जिले को भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय की ओर से देश में सर्वश्रेष्ठ जिलों का स्थान प्राप्त हुआ है। केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल स्रोतों के संरक्षण तथा संवर्धन के लिए दोनों जिलों को सन 2019 का नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया जाएगा। इसमें बिलासपुर जिले को east under revival of the river category में और सूरजपुर जिले के east under water conservation category में राष्ट्रीय स्तर का प्रथम पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। यह पुरस्कार एक नवंबर माह में प्रदान किया जाएगा। दोस्तों यह जो है इसे नवंबर माह में इसे प्रदान किया जाएगा। अब दोस्तों इसमें जो बिलासपुर जिले को नालों के दोस्तों पुनरुद्धार के लिए पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो आप छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है दोस्तों बिलासपुर जिला। देखिए यह है बिलासपुर जिला। और दोस्तों बिलासपुर जिले का जिला मुख्यालय कहाँ है? तो बिलासपुर जिले का जिला मुख्यालय है बिलासपुर। और दोस्तों बिलासपुर से यही क्वेश्चन पहला बन जाता है कि बिलासपुर किस नदी के किनारे बसा है। तो दोस्तों जो बिलासपुर है ये अरपा नदी के किनारे बसा है। और दोस्तों यहीं से क्वेश्चन बन जाता है कि अरपा नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है। तो अरपा नदी का उद्गम गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला, दोस्तों जो गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला है यहाँ से अरपा नदी का उद्गम होता है। और यहाँ से दोस्तों गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला के दोस्तों जो पेंड्रा पठार है के खोडरी खोखसरा नामक स्थान है, यहीं से अरपा नदी का उद्गम होता है। अरपा नदी में दोस्तों भैंसाझर नामक परियोजना संचालित की जा रही है। अरपा नदी का दोस्तों सहायक नदी कौन कौन सा है? तो अरपा नदी का सहायक नदी है खारंग नदी। और दोस्तों जो खारंग नदी है यहीं पर 1920 में खूंटाघाट बांध की दोस्तों निर्माण किया गया था। और खूंटाघाट बांध को वर्तमान में संजय गांधी परियोजना के नाम से जाना जाता है। इसके दोस्तों एक और सहायक नदी है छोटी नर्मदा, इसका उद्गम बेलपान से हुआ है। दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट है, जैसे दोस्तों यहाँ पर देखिए जो बिल्हा है, बिल्हा दोस्तों यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकासखंड है। इसका कारण यह है कि दोस्तों जो बिलासपुर तहसील और बिल्हा तहसील दोनों बिल्हा तहसील के अंतर्गत आता है, जिसके कारण यह जो बिल्हा विकासखंड है यह प्रदेश का सबसे बड़ा विकासखंड है। साथ ही दोस्तों यह सबसे बड़ा विकासखंड है तो प्रदेश का सबसे बड़ा तहसील कौन है? तो प्रदेश का सबसे बड़ा तहसील है कोरबा जिले के पोड़ी उपरोड़ा। दोस्तों जो कोरबा जिले में पोड़ी उपरोड़ा नामक तहसील है यह प्रदेश का सबसे बड़ा तहसील है। यहाँ से कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं, जैसे बिलासपुर जिले में दोस्तों चकर भाटा, दोस्तों जो बिलासपुर जिले के चकर भाटा है यहाँ पर हवाई पट्टी की स्थापना किया गया है। कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर प्रमुख ऐतिहासिक स्थल है जिसका नाम है मल्हार। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो यह है मल्हार है और मल्हार से दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे मल्हार सरबपुरी शासक प्रसन्न मात्र द्वारा बसाया गया था। दोस्तों जो मल्हार शहर है इसे सरबपुरी शासक प्रसन्न मात्र द्वारा इसे बसाया गया था। और यह दोस्तों कौन सी नदी के किनारे बसा है? तो यह लीलागर नदी के किनारे बसा है।
यहाँ पर दोस्तों प्रमुख मंदिर है जैसे डिंडेश्वरी माता मंदिर, बूढ़ी खार से दोस्तों मल्हार के जो बूढ़ी खार है यहाँ से विष्णु की चतुर्भुज की दोस्तों जो प्राचीनतम मूर्ति यहीं से प्राप्त हुआ है। यहाँ पर पातालेश्वर मंदिर भी स्थित है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए बिलासपुर जिले में एक और स्थल है ताला गाँव। दोस्तों जो ताला गाँव है यहाँ पर छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन मंदिर देवरानी जेठानी मंदिर यहीं पर स्थित है। और दोस्तों यह किस नदी के किनारे बसा है? तो जो ताला गाँव है ये मनियारी नदी के किनारे बसा है। साथ ही दोस्तों यहाँ से देखिए जो देव, देवरानी जेठानी मंदिर है दोस्तों यहाँ के मुख्य द्वार में रुद्र शिव की प्रतिमा को दोस्तों यहाँ पर स्थापित किया गया है। यहाँ से देखिए दोस्तों जो चकरबेड़ा है, चकरबेड़ा में से दोस्तों जो सातवाहन कालीन स्वर्ण सिक्के भी प्राप्त हुआ है। आप इतने फैक्टों को इस जिले से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर रतनपुर है, इनके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। जैसे दोस्तों रतनपुर है, इनका प्राचीन नाम क्या है? तो रतनपुर का प्राचीन नाम है कुबेरपुर मणिपुर है। और दोस्तों यह छत्तीसगढ़ की प्रथम राजधानी है। छत्तीसगढ़ की प्रथम राजधानी कौन है? तो छत्तीसगढ़ की प्रथम राजधानी रतनपुर है। और रतनपुर को दोस्तों छत्तीसगढ़ में तालाबों का शहर के नाम से इन्हें जाना जाता है। रतनपुर में दोस्तों महामाया मंदिर स्थित है। इसकी स्थापना कब हुआ था दोस्तों? जो रतनपुर के महामाया मंदिर है इसकी स्थापना ग्यारहवीं शताब्दी में हुआ था। और इसका निर्माण किसने कराया था? तो इसका निर्माण रत्नदेव प्रथम द्वारा रतनपुर के महामाया मंदिर का निर्माण किया गया था। आप इतने फैक्ट को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमारा इस क्वेश्चन का हमारा दोस्तों दूसरा जिला है जिसको वाटर के संरक्षण तथा संवर्धन के लिए दोस्तों यहाँ पर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है सूरजपुर जिले। तो दोस्तों आप सूरजपुर जिले के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिए। दोस्तों यह है सूरजपुर जिला और सूरजपुर जिले का यहाँ पर पूरा व्यू दिखाया गया है। सूरजपुर जिले का स्थापना कब हुआ था? तो सूरजपुर जिले का स्थापना सन 2012 में हुआ था। दोस्तों 2012 में सूरजपुर जिले का स्थापना हुआ था। और सूरजपुर जिले का जिला मुख्यालय कहाँ है? तो सूरजपुर जिले का जिला मुख्यालय सूरजपुर है। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जैसे दोस्तों सूरजपुर में कौन सी नदी प्रमुख रूप से बहती है? दोस्तों सूरजपुर जिले में प्रमुख नदी जैसे रिहंद नदी बहती है। और दोस्तों रिहंद नदी में है रक्षगंडा जलप्रपात। कौन से नदी पर है? तो यहीं पर। यहाँ से देखिए दोस्तों एक प्रमुख स्थान है जिसे विश्रामपुर। यहाँ से देखिए दो, दोस्तों जो विश्रामपुर है यह कोयला खनिज का भंडारण क्षेत्र है दोस्तों। प्रदेश में दोस्तों उच्चतम किस्म के कोयला का खदान है ये विश्रामपुर। दोस्तों यही से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो विश्रामपुर कोयला खदान है ये किस जिले में है? तो दोस्तों ये कौन से जिले में है? तो ये सूरजपुर जिले में है। यहाँ से दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये देखिए दोस्तों, ये जो तामोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य, दोस्तों जो तामोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य है इसकी स्थापना कब हुआ था? तो इसकी स्थापना 1978 में तामरो तामोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना हुआ था। और यह दोस्तों प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। और इसकी दोस्तों जो क्षेत्रफल है ये कितना है, तो इसका क्षेत्रफल छः सौ आठ वर्ग किलोमीटर है। और यहाँ से देखिए दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं, जैसे सूरजपुर जिले के दोस्तों जो केरता है, सूरजपुर जिले के दोस्तों जो केरता ग्राम है, यहाँ पर महामाया, माता महामाया शक्कर कारखाना की दोस्तों स्थापना राज्य सरकार द्वारा किया गया था। आप इतने फैक्टर को इस जिले से रिलेटेड करके याद रखिए।
करंट अफेयर सेशन का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।